फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं कि सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। फ्रेंड्स, आज की हमारी ये video washing machine repairing course की अड़तालीसवें दिन की वीडियो है और आज का ये video washing machine repairing course का आखिरी वीडियो है। अब इसके बाद जो है कि कोर्स से संबंधित washing machine में कोई वीडियो नहीं बनने वाली है। हाँ, यदि आप प्रैक्टिकल की वीडियो देखना चाहते हैं तो इसी कोर्स में आपको इसके बाद प्रैक्टिकल की वीडियो मिलने वाली है। फ्रेंड्स, आज की हमारी ये वीडियो LLoyd कंपनी के top load fully automatic washing machine में आने वाले सभी प्रकार के एरर कोड से संबंधित है। LLoyd कंपनी का यदि आपके पास कोई washing machine है टॉप लोड का, यदि उसमें किसी भी तरह का एरर कोड आता है तो आप उसको किस तरीके से आसानी से सॉल्व कर पाएंगे, हमारे साथ इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, आपको बहुत कुछ सीखने और समझने को मिलेगा। चलिए हम यहाँ पर वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पर हमने लिखा है top load fully automatic washing machine में आने वाले सभी प्रकार के एरर कोड के बारे में सीखें। नीचे कंपनी का नाम LLoyd। इसके बाद यहाँ पर कुछ एरर कोड है और उसका इधर के तरफ मतलब है, मतलब इस एरर कोड का क्या मतलब, इसका ये एरर कोड का क्या मतलब। यदि आप सिर्फ इतने ही लिस्ट, लिस्ट से सब कुछ सीख सकते हैं तो वीडियो को स्किप करके जा सकते हैं, लेकिन यदि आपको इन सभी के बारे में जानना होगा तो हमारे साथ वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा, आपको एक एक चीज़ हम इसमें बताने वाले हैं। चलिए हम शुरुआत करते हैं पहले एरर कोड से। यहाँ पर E1 error code लिख रहा है। यदि LLoyd कंपनी के top load fully automatic washing machine में E1 error code आता है तो उसका मतलब यह है कि वाटर का प्रेशर स्लो है। बात को समझिएगा, वाटर का प्रेशर स्लो है मतलब बहुत धीरे धीरे पानी जो है कि वॉश टब के अंदर आ रहा है। तो इसका क्या क्या रीजन हो सकता है? तो पहला काम तो आप टैंक को चेक कर सकते हैं, टैंक में पानी नहीं होगा। यदि टैंक में पानी है तो टोंटी को देख लीजिए खुला है कि नहीं खुला है। यह भी हो सकता है कि टोंटी जो है बंद होगा, जो जिस टोंटी से हो करके पानी हमारे वॉश टब के अंदर आता है तो वो टोंटी हो सकता है कि बंद होगा, तो टोंटी को खोल दीजिए, या फिर खुला भी होगा तो बहुत नॉर्मल सा खुला होगा तो आप उसको फुल खोल दीजिए, पूरा का पूरा खोल दीजिए। अब उसके बाद टैंक में पानी भी मान लेते हैं कि आपने देख लिया, ठीक कर दिया, पानी आ गया। उसके बाद आपने टोटी को खोल दिया। अब पानी आता है washing machine के पास इनलेट वाटर वाल्व में। अब ऐसे में होता क्या है कि इनलेट वाटर वाल्व से पानी अब धीरे धीरे आ रहा है, तो इसका मतलब यह है कि इनलेट वाटर वाल्व में एक फिल्टर होता है। फिल्टर को आप खोल करके साफ कर लीजिएगा। फिल्टर को साफ करने के बाद भी यदि पानी नहीं आता है या फिर बहुत धीरे धीरे आता है तो एक बार जो है कि आप वाटर वाल्व को भी चेक कर लीजिएगा कि वाल्व हमारा सही है कि नहीं है। यदि वाल्व सही है तो इसका मतलब कि पानी आना चाहिए। सही का मतलब आप कैसे चेक करेंगे, तो यह भी चेक कर लीजिए कि उसके पास पीसीबी से लाइट आ रहा है या नहीं आ रहा है। यदि पीसीबी से लाइट नहीं आ रहा है तो इसका मतलब पीसीबी खराब है, या तार जो आ रहा है वाल्व के पास तक वो तार कहीं से कट गया है, तो इस चीज़ को भी चेक कर सकते हैं। या फिर आपकी पीसीबी लाइट भेज रही है वाल्व के तरफ, लेकिन वाल्व अपना काम नहीं कर रहा है, ऑन नहीं हो रहा है, ओपन नहीं, मतलब खुल नहीं रहा है रास्ता उसका, तो इसका मतलब यह है कि उसका जो मैग्नेटिक कॉयल है, कॉयल ख़राब हो गया होगा। उसको आप जांच करिए, डायरेक्ट फेज न्यूट्रल दे करके देख लीजिए कि आपका वाल्व जो है, वाटर वाल्व काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। यदि मान लेते हैं कि आपका वाल्व भी ठीक हो गया, फिल्टर सही हो गया, टोटी को आपने खोल दिया है, जो वो टैंक है छत के ऊपर उसको भी आपने ठीक कर लिया, उसमें भी पानी आ गया, फिर भी जो है कि नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब यह है कि आपका डिटर्जेंट बॉक्स में जो छोटा होल होते हैं, बहुत सारे होल होते हैं, उनको आप साफ कर लीजिए। यदि आपने उसको भी साफ कर लिया फिर भी जो है ये प्रॉब्लम बना रह रहा है, तो लास्ट में आप प्रेशर स्विच को भी चेक कर सकते हैं। क्या पता पानी तो आ रहा होगा, प्रेशर स्विच नहीं सेंस कर पा रहा है, तो पानी आ रहा आएगा तो वो तो साफ साफ दिख गया। तो यदि पानी आ रहा है फिर भी ये एरर कोड आ रहा है, तो इसका मतलब ये प्रेशर जो स्विच होता है वो सही से अपना काम नहीं कर पा रहा है। तो इतने सारे चेकिंग करने के बाद आपको कोई एक फॉल्ट मिलेगा, सभी तो नहीं एक ही साथ आ जाएंगे, जो भी हमने बताया उनमें से कोई एक ही फॉल्ट होगा, आप उसको बारी-बारी से चेक करेंगे और पता रहेगा, तब आप आराम से उस चीज़ को चेक करके उसको ठीक कर पाएंगे। आपका E1 error code गायब हो जाएगा, आपका वाटर जो प्रेशर स्लो था वो ठीक ठाक आने लगेगा और मशीन फिर से काम करने लग जाएगी। चलिए हम बात करते हैं E2 error code के बारे में। और E2 error code का मतलब यह है कि वाटर का लेवल प्रॉब्लम है। लेवल प्रॉब्लम का मतलब ऐसी स्थिति में क्या होता है, या तो लेवल बहुत कम रह जा रहा है या ज़रूरत से ज़्यादा हो जा रहा है। ठीक है, यदि ज़रूरत से कम आ रहा है तब भी प्रॉब्लम है। मतलब मान लेते हैं कि आपने पांचवा लेवल पानी का सेट कर लिया है, उसमें या तो आ रहा है तो 8 लेवल आ जा रहा है, ज़रूरत से ज़्यादा हो गया, या फिर बहुत कम लेवल आ रहा है, 5 लेवल सेट किया आपका 2 ही लेवल तक पानी भर रहा है। तो इसका मतलब क्या है कि यहाँ पर आपको केवल प्रेशर स्विच को चेक करना है। प्रेशर स्विच अपना सही से काम नहीं कर पा रहा है तो प्रेशर स्विच को चेक कीजिए। स्विच यदि सही निकल जाता है तो पीसीबी से सप्लाई जो आता है उस चीज़ को चेक कर लीजिएगा। प्रेशर स्विच के पास जो सप्लाई आता है पीसीबी से, ढाई वोल्ट एक तरफ, ढाई वोल्ट एक तरफ, टोटल पाँच वोल्ट आता है, डीसी वोल्टेज होता है, उसको आप मीटर से आराम से चेक कर सकते हैं। यदि वो भी ठीक निकल गया तो जो एयर पाइप है उसको ध्यान से देख लीजिए, कहीं से ना कहीं से वो कटा होगा, उसमें हवा का प्रेशर नहीं बन पा रहा है, जिससे हमारा जो प्रेशर स्विच है काम नहीं करता है, जिसके वजह से वाटर लेवल कम या ज़्यादा हो जाता है।
तो जो भी हमने बताया उसमें से कोई भी एक फॉल्ट आता है उसको ठीक कर देंगे तो E2 error code गायब हो जाएगा और आपका जो मशीन है बिल्कुल सही तरीके से काम करने लग जाएगी। अब बात करते हैं E3 error code के बारे में। E3 error code तब आता है जब आप दरवाजे को खुला छोड़ देते हैं, मतलब कि जो washing machine का दरवाज़ा है आपने उसको खोल करके खुला छोड़ दिया है, तो इसका अर्थ यह है कि वहाँ पर E3 error code आएगा। यदि दरवाज़ा आपने बंद कर दिया और E3 error code गायब नहीं हो रहा है, नहीं ख़त्म हो रहा है, तो इसका मतलब यह है कि डोर स्विच का प्रॉब्लम है। जो डोर स्विच दरवाजे से काम करता है उस स्विच का प्रॉब्लम है। स्विच में जो कंटेक्ट पॉइंट है आपस में चिपक नहीं पा रहे होंगे, या फिर आपका जो तार इसके पास पहुंच रहा होगा डोर स्विच के पास, वो वायर जो है कहीं से कट गया होगा। तो इसमें जो है कि आप स्विच के कंटेक्ट पॉइंट को साफ कर दीजिए, या फिर ये सब संभव नहीं हो पा रहा है तो आप नया स्विच वहाँ पर ले जाकर लगा दीजिए, काम आपका बन जाएगा। E3 error code गायब हो जाएगा और आपकी मशीन फिर से चालू हो जाएगी। चलिए हम बात करते हैं E3 error code, sorry E4 error code के बारे में। अब ये जो है कि अनबैलेंस होने पर ये E4 error code आता है। अनबैलेंस का मतलब फर्श पर समतल जगह पर मशीन नहीं रखा गया है तब भी आपका E4 error code आएगा। यदि आपने मशीन को समतल स्थान पर रख दिया है तो उसका बैलेंसिंग राड खराब हो सकता है, मतलब नीचे से स्प्रिंग टूट गया होगा, या फिर बैलेंसिंग राड जिस स्थान पर लगा रहता है वो स्थान जो है ऊपर के तरफ जहाँ से लटका रहता है वो स्थान गल के ख़त्म हो गया होगा, जिसके वजह से आपका बैलेंसिंग राड सही से बैलेंस नहीं बना पा रहा है। और जो आपका ड्रम है washing machine का ड्रम एक तरफ झुक गया होगा, जिसके वजह से चलते समय वह कहीं ना कहीं लग रहा है, जिसके वजह से ये E4 error code आता है। तो आपको क्या-क्या चीज़ें चेक करनी है, पहले मशीन को समतल स्थान पर रख लीजिए, उसके बाद जो है कि आप उसका बैलेंसिंग राड चेक कर लीजिए कि सही से प्रॉपर लगा है कि नहीं लगा है। यदि ये सब सही है तो ज़रूरत से ज़्यादा आपने कपड़े डाल दिए हैं, जिसके वजह से मशीन उस पूरे कपड़े को लेकर के घुमा नहीं पा रही है। स्पिनिंग के समय ये प्रॉब्लम आ जाता है, धोने के समय तो नॉर्मली ये चलता रहता है, लेकिन स्पिनिंग के समय ज़्यादातर ये प्रॉब्लम आता है। स्पिनिंग मतलब क्या समझते हैं, कपड़े को जो सुखाने वाला मोड होता है, मशीन उस मोड पर पहुंचती है तब जा कर के ये प्रॉब्लम आता है अनबैलेंस का। ठीक है, तो अनबैलेंस में आपको जो जो चीज़ें बताया हमने वो सारी चीज़ों को चेक कर लीजिएगा। मशीन को समतल स्थान पर रखिए, चाहे बैलेंसिंग राड चेक कर लीजिए, कहीं से ना कहीं से आपको प्रॉब्लम मिलेगा, आप उसको ठीक कर पाएंगे। चलिए E5 पर चलते हैं, और E5 का मतलब होता है ड्रेन प्रॉब्लम।
ड्रेन प्रॉब्लम का मतलब पानी निकल नहीं पा रहा है। कपड़े को धोने के बाद पानी को निकालने का प्रोसेस होता है। रिंस मोड जैसे ही स्टार्ट होता है और वॉश मोड ख़त्म होता है, मतलब खंगालने वाला मोड जैसे ही चालू होगा वैसे ही पहले ड्रेन मोटर को सप्लाई मिलती है और ड्रेन मोटर पानी को निकालने के लिए चालू होता है और ड्रेन वाल्व को खोलता है, जिससे पानी निकल जाता है। तो इसमें क्या हो रहा है, आपका जो ड्रेन वाल्व जो है कि खुल रहा है या नहीं खुल रहा है, ये सारी चीज़ें चेक करना है। तो इसके लिए आप सबसे पहले ड्रेन मोटर को चेक कीजिए, ड्रेन मोटर सही से चल रहा है कि नहीं चल रहा है। यदि ड्रेन मोटर ही नहीं चल रहा है तो या तो ड्रेन मोटर ख़राब होगा या फिर ड्रेन मोटर के पास जो सप्लाई आ रही है वो ख़राब होगा, मतलब सप्लाई ही नहीं भेज पा रहा होगा पीसीबी, तो पीसीबी से फॉल्ट हो सकता है, या पीसीबी से ड्रेन मोटर को जोड़ने वाला तार ख़राब हो सकता है। इतना सब आपने चेक इन कर लिया, मान लेते हैं ड्रेन मोटर चालू है। उसके बाद आपको ड्रेन वाल्व को चेक करना पड़ेगा। वाल्व में कचरा भर जाता है, गंदगी आ जाती है, जिससे पानी नहीं निकल पाता है, तो ये भी एक प्रॉब्लम हो जाता है। और लास्ट में आप ये भी चेक कर लीजिए कि जो ड्रेन पाइप है, ये तो आप शुरू में भी चेक कर सकते हैं, जो ड्रेन पाइप है वो नीचे के तरफ गिरा है कि नहीं गिरा है। आप यह हमेशा ध्यान रखिएगा कि जब भी मशीन चालू किया जाता है तो ड्रेन पाइप को हमेशा नीचे के तरफ गिरा करके रखा जाता है, ताकि मशीन आवश्यकता पड़ने पर पानी को बाहर के तरफ निकाल सके। यदि ड्रेन पाइप ऊपर के तरफ टंगा होगा तो पानी निकालते समय पानी निकल नहीं पा रहा होगा, जिसके वजह से ये E five error code आता है। चलिए हम F थ्री पर चलते हैं। F थ्री और F टू नॉर्मल ये जो है कि एरर कोड है। F3 का मतलब लो वोल्टेज के वजह से ये आता है। ज़रूरत से कम वोल्टेज यदि आपके घर में आ रहा है तो उस समय F3 जो है कि एरर कोड आएगा। यदि ज़रूरत से ज़्यादा वोल्टेज आ रहा है तो हाई वोल्टेज का प्रॉब्लम है, मतलब कि उस समय F2 error code आएगा। उसके बाद इधर के तरफ है E8, मतलब प्रेशर स्विच का प्रॉब्लम है। यदि E8 आ गया तो आपको कहीं इधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं है, प्रेशर स्विच के पास जाइए और उससे संबंधित वायरिंग, प्रेशर स्विच की कंटिन्यूटी और उससे संबंधित पाइप को चेक कर लीजिए। कहीं से न कहीं से आपको एक समस्या मिलेगा, उसको आप समाधान कर दीजिए, E8 error code गायब हो जाएगा और आपकी मशीन फिर से बढ़िया से काम करने लग जाएगी। चलिए हम लास्ट में बात करते हैं F5, F6 और F8 के बारे में। यदि ये तीनों आते हैं, तीनों का आएंगे तो तीनों का मतलब एक ही होता है, कपड़े आवश्यकता से ज़्यादा हो सकते हैं, मतलब जितनी क्षमता आपके मशीन की है, मान लेते हैं सात के जी की मशीन है, आपने दस के जी उसमें कपड़ा डाल दिया है, तो इसका मतलब ये है कि इसमें से कोई ना कोई एक जो है कि आपके जो मशीन का डिस्प्ले है उसमें ये एरर कोड शो करेगा। उसके बाद क्या देखते हैं, बेल्ट ढीला तो नहीं ना है, बेल्ट जो है वो कहीं से ना कहीं से ढीला होगा, इस वजह से भी ये जो है कि प्रॉब्लम आ जाता है। ये तीनों में से कोई एक एरर कोड आ जाएगा, बेल्ट ढीला रहेगा तब भी ये आएगा। और उसके बाद जो है कि गियर बॉक्स का प्रॉब्लम हो सकता है, गियर बॉक्स सही से काम नहीं कर रहा है, उसमें बेयरिंग होता है, बेयरिंग ख़राब हो गया होगा, तो उस चीज़ को आप चेक करके इन सारी समस्याओं का समाधान आप आराम से कर सकते हैं। कम समय में ये सारी चीज़ें गायब हो जाएंगी। तो हमें उम्मीद है कि आपको आज की हमारी ये वीडियो समझ में आ गई होगी। यदि फिर भी कोई सवाल रह जाता है तो आप इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में अपना सवाल टाइप कीजिएगा, हम हर संभव प्रयास करेंगे आपके सवाल का जवाब देने के लिए। तो उम्मीद है कि आपको सब कुछ समझ में आया। और यदि आप हमारे कोर्स से संबंधित, हमारे चैनल पर जो भी वीडियो कोर्स से संबंधित अपलोड हो रही हैं उन सभी को देखना चाहते हैं तो आप एक बार इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चले जाइएगा, सभी कोर्स के प्लेलिस्ट का लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाल डाल रखा है, वहां से आप जो है कि देख सकते हैं सभी कोर्स को घर बैठे आराम से। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।